शहर के चाउनिक शित्र में इस्तित्व किराने की दुकान में घुसे एक नाबालिक ने दुकान के गल्ले से नगदी चुरा ली चोरी की उक्तु वारदात दुकान में लगे CCTV कैबरे में कैद हुई वारदात के दुरान दुकानदार दुकान में मौजूद नहीं था लेकिन ये बताया जारा है कि नावालिक ने दुकान के गल्ले से 10,000 रुपे की राश्य उडा ली वारदात को अंजाम देने के बाद नावालिक इम्तिहान से पैसे जेब में रखकर दुकान से बाहर भी निकल गया CCTV फूटेज के अनुसा चोरी की वारदात को अंजाम देने बाला नावालिक शायद दुकान के बारे में जानकार भी था उसे पता था कि गल्ला कहां पर है? लेकिन इस प्रकार दिन दहाडे नावाली की द्वारा की गई इस वार्दात के बारे में हम गहें तो चिंता का विश्य है शेर वासी उसे अपील है कि CC TV फोटेज में दिखाए गए के बारे में अगर किसी प्रकार की जानकारी हो तो तुरंत पुलिस को सुचित करें ताकि इस प्रकार की वारदातों पर अंकुष भी लगाए जा सके जानकर की मताबिक आपको बता दे कि चूरी की उक्तुबारदात दिमनंद प्रोविजिनल इस्टोर पर हुई है ये बताया चरा है कि दुकांदर गोपाल दास पुत्र नारैन दास बजार गया हुआ था और उसका बच्चा दुकान पर बैठा था इस दुरान डेरी की गाड़ी के दूद लाने के दुरान दुकांदार का बच्चा गाड़ी का इंतजार करने के लिए बाहर खड़ा हुआ और पीचे से नाबालिक ने उक्तुबारदात को अंजाम दे डाला पांदरा से वीच हजार में छोड़ के गाड़ी पिशे फुल ओंगे जड़त होती पीछे दिक्कत दियों बच्चे को उसके अंदर से बारा पंदर हजार सम्धिंग गाए वह है पांच हजार पड़े से पांच हजार सम्धिंग पीछे इसमें मैंने जब मोल जी वैसाब को र सब्सक्राइब करें मोबाइल बाता किया फोटो दोनों अपने केमरे लगे में दुकान में